स्कॉलरशिप की बड़ी खबर आ रही है। जो स्टूडेंट्स यूजी पीजी के हैं और बीए बीपीएड एमपीएड पॉलिटेक्निक बीटेक के हैं, सबके लिए बड़ी खबर आ रही है कि स्कॉलरशिप का फॉर्म बड़ी संख्या में अभी नहीं भरा गया है, तो इसका संज्ञान लखनऊ विश्वविद्यालय ले रहा है। यहाँ से हम लोग पढ़ते हैं, कुलसचिव साहब लखनऊ विश्वविद्यालय का कहना है कि जिन कोर्स का रिजल्ट नहीं आया है उसकी रिपोर्ट मांगी गई है। प्रयास किया जा रहा है कि आवेदन की तारीख से पूर्व परिणाम जारी हो जाए। इसके अलावा सरकार से हम आवेदन तिथि बढ़ाने की भी मांग करेंगे। तो यहाँ से देख रहे हैं संजय मेधावी लखनऊ विश्वविद्यालय के कुल सचिव साहब आवेदन तिथि बढ़ाने की मांग कर रहे हैं और डेट जरूर बढ़ेगा, क्योंकि स्कॉलरशिप का जो आ, मास्टर डेटा है उसमें कई कमियां नज़र आई हैं। जैसे दूसरा कमी आप यहाँ से देख सकते हैं, बीए का विकल्प नहीं मिल रहा है। लखनऊ विश्वविद्यालय के छात्र परेशान हैं, वे अपना बीए का फॉर्म ही नहीं भर पा रहे हैं। कारण क्या है? लखनऊ विश्वविद्यालय के बीए के छात्रों ने कहा है कि पोर्टल पर बीए कोर्स का विकल्प ही नहीं है, जिससे बीए के छात्र आवेदन नहीं कर पा रहे हैं, आवेदन प्रभावित है। तो यहाँ से आपने देखा कि बीए के स्टूडेंट्स फार्म नहीं भर पा रहे हैं। पूरा नो जो है हम इनका नोटिफिकेशन पढ़ते हैं। लखनऊ विश्वविद्यालय समेत सभी डिग्री कॉलेजों में यूजी और पीजी विद्यार्थियों के शुल्क प्रतिपूर्ति पर संकट आ गया है। शुल्क प्रतिपूर्ति के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख सात नवंबर है और अभी तक अधिकांश यूजी और पीजी द्वितीय सेमेस्टर के परिणाम जारी नहीं हो सके हैं। इसके अलावा साथ ही पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन में विद्यार्थियों को कई तरह की परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है, जिससे नया आवेदन और रिन्यूअल में मुश्किल आ रही है। द्वितीय सेमेस्टर का परिणाम नहीं आने से तृतीय सेमेस्टर के विद्यार्थी आवेदन करने में असमर्थ हैं। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि परिणाम नहीं आया है, इसलिए फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं छात्र। परिणाम जारी होने से पूर्व विश्वविद्यालय और कॉलेज में तृतीय सेमेस्टर की फीस जमा नहीं हो पा रही है और बिना फीस के आवेदन संभव नहीं है। द्वितीय सेमेस्टर की अधिकांश परीक्षा सितंबर के अंतिम सप्ताह में खत्म हो चुकी है, लेकिन परिणाम अभी तक जारी नहीं हुआ है। समाज कल्याण विभाग दो बार आवेदन की तिथि बढ़ा चुका है। वहीं उत्तर प्रदेश छात्रवृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति योजना के पोर्टल पर स्नातक पाठ्यक्रम भी तीन वर्ष का ही अपडेट है, जबकि एलयू में स्नातक स्तर पर एनआईपी लागू होने के बाद पाठ्यक्रम चार वर्ष का हो गया है। अपडेट न होने से छात्र असमंजस में हैं कि आवेदन स्वीकार होगा या नहीं। यहाँ आप लोगों ने पूरी न्यूज़ देखी। स्कॉलरशिप की जो है डेट जो है यहाँ से बढ़ने वाली है छात्र के लिए, लेकिन जिनका फॉर्म रिजल्ट सब कुछ ओके है वे लोग प्लीज़ फॉर्म जो है पूरा कंप्लीट करके सात तारीख तक, सात नवंबर तक ज़रूर जमा कर दें। आपका पैसा सबसे पहले आ जाएगा।
आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे स्कॉलरशिप की जो नई लेटेस्ट न्यूज आई है।